elimination method, ठीक है। देखो इस नाम में ही इसका पर्पस, इसका ये छुपा हुआ है। एलिमिनेशन मेथड क्या बोलता है ना, तुम्हारे पास दो वेरिएबल है एक्स एंड वाई, किसी एक वेरिएबल को हटा दो। अरे ऐसे कैसे हटा दे, अपनी मर्जी से? नहीं, प्रोसेस है, उस प्रोसेस से किसी एक वेरिएबल को हटा दो तो फिर एक ही वेरिएबल बचेगा, तो उस एक वेरिएबल का वैल्यू आराम से हमें मिल जाएगा। देखो फिर से हम वो क्वेश्चन लिख लेते हैं, क्या था, two x minus three y is equal to thirteen, ठीक है, two x minus three y is equal to thirteen, ठीक है, और seven x minus two y, seven x minus two y is equal to twenty. अरे सर आप यही क्वेश्चन लेके क्यों बना रहे हैं? अरे कोई फर्क नहीं पड़ता यार, मैं अपने से रैंडमली कोई भी क्वेश्चन लिख दूं, two x minus three y is equal to five, five x plus eleven y is equal to four, किसी भी क्वेश्चन को लिख के बना सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए ले रखा है, देखो अपने से होता है ना कि अपने से रैंडमली हमने कुछ भी क्वेश्चन लिखा, सॉल्व करेंगे बन जाएगा, मेथड वही लगेगा। होता है क्या ना कि जो सॉल्व करने में नंबर ऐसे थोड़े बड़े बड़े कॉम्प्लिकेटेड टाइप से आ जाएंगे कि सॉल्व करने में, कट कुट करने में थोड़ा दिक्कत होगा, ठीक है। तो मैंने ऐसा क्वेश्चन लिया क्योंकि समझा रहे हैं ना यार, अभी समझाते वक्त ही अगर कॉम्प्लिकेटेड कर देंगे तो समझ में कहाँ आएगा, ठीक है। अभी कॉम्प्लिकेटेड करेंगे, पहले समझ तो लो। तो ऐसा क्वेश्चन ले रहे हैं कि जिसमें हमारा नंबर सिंपल सिंपल आए राउंड फिगर में, ताकि कट करने में इजी हो, ताकि तुम्हें आराम से समझ में आए, ठीक है। अदरवाइज तुम अपने से जो मर्जी तुम्हें जो मन में आता है क्वेश्चन लिख लो और बनाओ, एकदम आराम से बनेगा, ठीक है। प्रोसेस तो यार सेम है, अभी क्या है सिर्फ मेथड एक्सप्लेन कर रहे हैं ना। देखो तो अब elimination method क्या बोलता है कि दो में से दो वेरिएबल है एक्स या वाई, तुम्हारी जिससे दुश्मनी है, एक्स से दुश्मनी है ना, एक्स को हटा दो। कैसे हटाएं सर, कैसे हटाओगे? देखो कैसे हटाओगे, हम्म तो कैसे हटाएं यार, तो पहले इसको सेम बनाओ। सेम कैसे बनाएं, मान लो पहले डिसाइड करना है कि तुम्हें x को हटाना है, x से दुश्मनी है कि y से दुश्मनी है, किसको हटाना चाहते हो, किसी को भी हटा सकते हो, तुम्हारी मर्जी है, x को हटाना है कि y को हटाना है। तुमने डिसाइड किया कि सर मेरे को तो x को हटाना है, ठीक है, x को हटा दो, ठीक है, चलो तो ये तुमने डिसाइड हो गया। पहला स्टेप था डिसाइड करो कि किसको हटाना है, x को हटाना है कि y को हटाना है, हमने डिसाइड कर लिया, ठीक है। स्टेप नंबर वन, elimination method का स्टेप नंबर वन क्या है, डिसाइड करो किसको हटाना चाहते हो। हमने डिसाइड किया भैया x को हटाना है, कोई बच्चा y को भी हटा सकता है, ठीक है। दूसरा स्टेप है सेम बनाओ, किसको सेम बनाए, सेम बनाओ, x को सेम बनाओ, मतलब x के कोएफिशिएंट को सेम बनाओ, ठीक है, सेम बनाओ, x के कोएफिशिएंट, कोएफिशिएंट को सेम बनाओ। तो हम x को हटाना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे x का कोएफिशिएंट सेम नहीं है, एक जगह टू है, एक जगह से सेवन है, तो सेम बनाओ। सेम कैसे बनेगा, तो टू और सेवन का एलसीएम ले लो, टू और सेवन का एलसीएम क्या आता है, फोर्टीन। तो हम इसको भी फोर्टीन बना सकते हैं, इसको भी फोर्टीन बना सकते हैं। ये दोनों फोर्टीन कैसे बनेगा, टू को तो सेवन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर्टीन बन जाएगा, एंड सेवन को टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर्टीन बन जाएगा। तो ये हमारा स्टेप टू में आ गया कि ये हमारा हो गया इक्वेशन नंबर वन, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर टू। स्टेप टू बोलता है जो करना पड़े करो और सेम बना दो। तो हम लिखेंगे मल्टीप्लाई, ये जो हमने डिसाइड किया ना, ये हम मन में रखेंगे, ये बात कहीं लिखना नहीं है, किसी को बताना नहीं है, इसके लिए कुछ करना नहीं है। ये हमने मन में डिसाइड कर लिया कि x को हटाना है, तो x को हटाने के लिए हम x को सेम बनाएंगे। तो हमने ये देखा कि सेम बनाने के लिए क्या करना है, इसको 14 बना दो, इसको भी 14 बना दो। तो मल्टीप्लाई हम लिखेंगे ऐसे, multiply equation number one by seven and equation number two by two. Equation number one को तो सेवन से मल्टीप्लाई कर दो एंड इक्वेशन नंबर टू को टू से मल्टीप्लाई कर दो। ये हो गया हमारा step number two. Step number three क्या बोलता है, जब सेम बन जाएगा तो ऐड या सब्ट्रैक्ट जैसा जरूरत पड़े, ऐड करना पड़े ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करना पड़े सब्ट्रैक्ट करो, ठीक है। ऐड या सब्ट्रैक्ट करके हटा दो, ऐड या सब्ट्रैक्ट करके हटा दो। कैसे हटाएं सर, ये वाला स्टेप थोड़ा समझाओ। चलो ये हो गया, इसका काम खत्म। स्टेप समझ गए ना, इसको नोट कर लेना, ठीक है। पहला काम है डिसाइड करो, दूसरा काम है सेम बनाओ, तीसरा काम हटा दो, ठीक है। देखो तो मल्टीप्लाई पहले सेम बनाओगे तब ना यार, तो मल्टीप्लाई करो पहले, तो स्टेप टू ही चल रहा है ना हमारा। सेवन से इक्वेशन वन को सेवन से मल्टीप्लाई, पूरे को ही सेवन से करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि इन दोनों को फोर्टीन बनाना है तो सिर्फ इसको कर दिया और इसको नहीं, पूरे को करना पड़ेगा ना। तो इक्वेशन वन को पूरे को सेवन से करो, तो टू सेवन जा ये बन गया फोर्टीन एक्स, इसको भी सेवन से करेंगे twenty one y is equal to thirteen into seven कितना हो गया, तेरह सौ इक्यानवे, ठीक है। इसको नया नाम दे दो तीन नंबर। और इस वाले इक्वेशन को चाहे तुम, जैसे ये मैंने लैंग्वेज के फॉर्म में लिखा ना, ये पूरा ये लैंग्वेज के फॉर्म में लिख दिया, इसको थोड़ा शॉर्ट में भी लिख सकते हैं ऐसे कि यहाँ पे ऐसे दे दिए कि इस इक्वेशन को हम सेवन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं एंड इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो समझ में आ जाता है कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे लिख लो या ऐसे कर दो, ठीक है। तो अब सेवन से मल्टीप्लाई कर दिए और इसका नाम चेंज कर देना तीन नंबर, और इसको टू से मल्टीप्लाई करें तो सेवन टू जा fourteen x minus two two जा फोर वाई और इक्वल टू ट्वेंटी टू जा फोर्टी आ गया। इसको नाम दे दो चार नंबर, ठीक है। अब ऐड करना है इन दोनों इक्वेशन को, या तो ऐड करना पड़ेगा या तो सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। सर कैसे पता चलेगा कि ऐड करेगी सब्ट्रैक्ट करे? देखो तुम किसको हटाना चाहते हो, एक्स को हटाना चाहते हो, जिसको भी, चाहे एक्स होता चाहे वाई होता, जिसको हमने सेम बनाया है ऑब्वियसली उसी को हटाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि पहले हमने डिसाइड कर लिया था स्टेप वन में कि एक्स को हटाना, अब हम बोलेंगे कि वाई को हटाना है, अब साला वाई हटेगा नहीं, अब एक्स को ही हटाना पड़ेगा, ठीक है।
तो कैसे हटाएं? अगर दोनों का साइन सेम है, जिसको तुम हटाना चाहते हो उसका साइन सेम है, ठीक है, दोनों माइनस है या दोनों प्लस है, साइन सेम है, साइन लिखो यहाँ पे, लिख लो, लिख लो इस बात को कि ऐड सब्ट्रैक्ट कब करते हैं, ऐड कब करते हैं सब्ट्रैक्ट, ठीक है। दोनों इक्वेशन को अब हमें ऐड सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो साइन सेम है तो अब तो कर दो सब्ट्रैक्ट, साइन अपोजिट है तब तो कर दो ऐड। लिख लो इस चीज को, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है जो काफी सारे स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि कब ऐड करना है कब सब्ट्रैक्ट करना है, बहुत सिंपल रूल है। तो सेम होना चाहिए, ठीक है, या तो देखो दोनों के आगे कुछ नहीं दिख रहा है, मतलब दोनों के आगे जिसको हम हटाना चाहते हैं दोनों के आगे प्लस है, तो दोनों के आगे प्लस होने का मतलब दोनों का साइन सेम हो गया ना, दोनों का साइन एक जैसा है, ठीक है। तो दोनों का साइन जब भी सेम रहे, ठीक है, तो उस केस में हम लोग करते हैं सब्ट्रैक्ट। अगर दोनों के आगे, एक के आगे प्लस रहता और एक के आगे माइनस, ऊपर नीचे से मतलब नहीं है, यहां माइनस यहां प्लस या यहां प्लस या माइनस, अपोजिट साइन रहता तब हम लोग करते ऐड। अभी आगे और ऐसा एग्जांपल आएगा वहां क्लियर हो जाएगा। तो इस सिचुएशन में हम लोग करेंगे सब्ट्रैक्ट, दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये तुमने जूनियर क्लासेस में पढ़ा होगा कि नीचे में सबका, नीचे में जो इक्वेशन लिखा हुआ होता है उसका साइन चेंज हो जाता है। सब्ट्रैक्ट करने का मतलब सबका साइन चेंज। तो यहाँ कुछ नहीं दिख रहा है, मतलब प्लस लिखा हुआ था तो ये माइनस बन गया, ये माइनस लिखा हुआ है ये प्लस बन गया, यहाँ कुछ नहीं दिख रहा है मतलब प्लस लिखा हुआ है तो प्लस क्या बन गया, माइनस बन गया। अब देखो plus fourteen x minus fourteen x cut गया, माइनस इक्कीस प्लस चार तो माइनस सत्रह वाई हो गया, ठीक है, प्लस नाइनटी वन माइनस फोर्टी तो क्या आ जाएगा, नाइनटी वन माइनस फोर्टी कर दिए, ठीक है, तो ये आ जाएगा फिफ्टी वन, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे माइनस साइन लग गया ना, तो अब हम इसको माइनस फोर्टी की तरह ट्रीट करेंगे, नाइनटी वन माइनस फोर्टी, ठीक है, ये आ गया। माइनस सेवनटीन उधर जाके डिवाइड होगा तो fifty one divided by minus seventeen, तो यहाँ से क्या होगा, y का वैल्यू आ जाएगा माइनस थ्री। देखो सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी जब हमने इसको सॉल्व किया था तो y का वैल्यू माइनस थ्री ही आया था, अभी भी y का वैल्यू माइनस थ्री हो गया काम। स्टेप नंबर वन, अब जब y का वैल्यू मिल चुका है तो अब इसका elimination method से कोई मतलब नहीं। अब जब y का वैल्यू मिल चुका है तो y के वैल्यू को तुम्हारे पास दो इक्वेशन है, किसी में भी ले जाके पुट करो, x का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। elimination method जो था वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया। स्टेप नंबर वन के डिसाइड करो किसको हटाना है। स्टेप नंबर टू सेम बनाओ। सेम कैसे बनाते हैं, एलसीएम लेके उसका सेम बना दिया, ठीक है, तो पूरे पूरे इक्वेशन को ही मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। स्टेप नंबर थ्री हटा दो, ऐड या सब्ट्रैक्ट, ठीक है, क्लियर हो गया। Y का वैल्यू पुट करेंगे माइनस थ्री, लिख लो, put y is equal to minus three in किसी भी इक्वेशन में कर लो, equation number one, put y is equal to minus three in equation number one, देखो क्या आएगा, इक्वेशन नंबर वन क्या है हमारा, जो पहले आया था वही आएगा यार, two x minus three y is equal to thirteen, तो two x minus three into minus three is equal to thirteen, two x plus nine is equal to thirteen, तो टू एक्स नाइन उधर जाके माइनस हो जाएगा तो फोर हो जाएगा, two x is equal to four, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, x is equal to two, x का वैल्यू टू आ गया, ठीक है। इतना ही था यार कॉन्सेप्ट। अगर ये बात मेरी एक एक बात समझ में आई तो सारा बन जाएगा। अच्छा, आपको ये बच्चा बोलेगा सर जैसे आपने यहाँ पे तो x को सेम बना दिया, एक बार y वाले को सेम बना के दिखाओ, चलो कोई बात नहीं उसको कर देते हैं, ठीक है। फटाफट <clears throat> two x minus three y फिर से लिख लेते हैं, two x minus three y is equal to thirteen और seven x minus two y is equal to twenty. Equation number one, equation number two. जैसे हमने x को सेम बना दिया था, इस बार हम क्या करते हैं y को सेम बनाते हैं। तो y same कैसे बनेगा, यहाँ पे है थ्री, यहाँ पे है टू, तो थ्री और टू का एलसीएम क्या हो गया सिक्स, तो हम दोनों को सिक्स बना सकते हैं। तो ये थ्री सिक्स कैसे बनेगा, तो थ्री को तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हम पूरे इक्वेशन को ही टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। टू को सिक्स बनाना है, टू सिक्स कैसे बनेगा, टू सिक्स कैसे बनेगा, दो रुपया है तुम्हारे पास, उसको छह रुपया बनाना है, कैसे बनेगा, इंटू तीन कर दो, ठीक है। तो इंटू तीन, पूरे इक्वेशन को हम इंटू तीन कर देंगे, ठीक है ना। तो अब देखो पूरा इक्वेशन टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा four x minus six y is equal to twenty six, और इस पूरे इक्वेशन को तीन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये हो जाएगा twenty one x minus six y is equal to sixty. इसका नाम दे दो तीन नंबर और इसका नाम दे दो चार नंबर। इक्वेशन नया आ गया ना, उसका नंबरिंग चेंज कर दो, ठीक है। अब क्या करें सर, ऐड करना है कि स्टेप वन डिसाइड किया हमने कि y को हटाना है, स्टेप नंबर टू हमने सेम बना लिया, स्टेप नंबर थ्री ऐड या सब्ट्रैक्ट करके हटा दो। तो ऐड करेंगे कि सब्ट्रैक्ट करेंगे बताओ, अब तुम बताओ ऐड होगा कि सब्ट्रैक्ट होगा। इस बार हम y को हटाना चाह रहे हैं, तो भैया जिसको हटाना चाहते हो अगर उसका साइन सेम है तब सब्ट्रैक्ट करते हैं, अपोजिट रहता है तो ऐड करेंगे, बताओ। तो यहाँ भी यार दोनों जगह माइनस है, दोनों जगह माइनस का मतलब साइन सेम हो गया ना, तो साइन सेम हो गया यार, तो क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट करो ना। अगर यहाँ पे माइनस सिक्स वाई है, यहाँ पे प्लस सिक्स वाई होता ना तो हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। सब्ट्रैक्ट होगा तो सब्ट्रैक्ट होगा तो नीचे वाला सबका साइन चेंज हो जाता है, यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है मतलब प्लस था तो प्लस वाला क्या हो गया, माइनस हो गया, ये माइनस सिक्स है तो ये प्लस हो गया। यहाँ पे तुम्हें जो साइन दिखोगे ना ये क्लियर कट विजिबल होना चाहिए, जो तुम साइन चेंज करके दिखाओगे कॉपी में वो थोड़ा यहाँ पे जगह छोड़ना ये लाइन के और इस नंबर के बीच में, ताकि तुम अपना साइन चेंज करके दिखा सको। प्लस सिक्सटी है तो ये माइनस हो गया। अब देखो minus six y plus six y cut गया, four minus twenty one minus सत्रह एक्स आ गया, और छब्बीस माइनस साठ करेंगे तो माइनस चौंतीस आ जाएगा। दोनों साइड से माइनस माइनस कट गया, x is equal to चौंतीस बटे सत्रह, ये कट के आ गया दो, तो x is equal to हो गया ना दो। देखो पहले भी x का वैल्यू दो आया था, अब जब x का वैल्यू मिल गया तो उसको उठा के इक्वेशन, दो इक्वेशन है किसी में भी पुट करो y का वैल्यू मिल जाएगा।
आई होप कि elimination method तुम्हें समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो एक हमारा हो गया सब्स्टिट्यूशन मेथड, एक हो गया elimination method. अब आते हैं यार ग्राफिकल मेथड पे। मान लो इसी का ग्राफ बनाना है अब हमें, ठीक है, इसी को ग्राफ से सॉल्व करना है। तो ग्राफ से देखते हैं सॉल्व करके, x का वैल्यू टू आया है और x का वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे y का वैल्यू आ जाएगा माइनस थ्री, ठीक है। अब इसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ग्राफिकल मेथड से, ठीक है। दो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब आ जाओ ग्राफिकल मेथड की ग्राफ कैसे।